नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल पर शिक्षा विभाग से संबंधित नवीनतम अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें, जिससे नवीनतम अपडेट्स आपके मोबाइल पर तुरंत मिल सके।
साथियों एसीपी और एसीपी के साथ ही अब आ चुकी है MACP यानी मॉडिफाइड कैरियर जो एश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन है और इसके अंतर्गत अब हमें नौ अठारह सत्ताईस का जो लाभ है वह अपडेट होकर मिलने वाला है। इसके संदर्भ में यहाँ पर सभी के लिए अपडेट है। अपडेट है राजस्थान प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा संघ के द्वारा और इसमें बता रखा है, मित्रों, राज्य सरकार द्वारा सभी को पदोन्नति पद का पे मैट्रिक्स नौ अठारह सत्ताईस वर्ष सेवा पर एम जो ए सी पी देने का आदेश छः अक्टूबर 2023 को कर दिया है। यह लाभ एक, साथियों, एक अप्रैल 2023 से मिलेगा। ये एक जानकारी है कि अस्वच्छता में वित्त विभाग के आदेश ही मान्य होते हैं और महेंद्र जी पांडे यहाँ पे कह रहे हैं और साथ यहाँ पर दे रखा है जिनकी सेवा एक चार दो हज़ार तेईस को, देखिए साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है, आप थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड भी कीजिएगा। यहाँ पर दे रखा है जिनकी सेवा एक चार दो हज़ार तेईस को नौ अठारह सत्ताईस वर्ष हो चुकी है और दस बीस तीस वर्ष से एसीपी मिल चुकी है या पदोन्नति पद से एसीपी मिला हुआ है, उनका एक चार दो हज़ार तेईस से फिर रिफिक्सेशन होगा। देखिए यार साथियों, अब MACP लगेगी तो जिनको भी ये पदोन्नति मिल चुकी है तो उनकी अब इस डेट तक जो मिली हुई है उस पदोन्नति का यहाँ पर रिफिक्सेशन यहाँ पे होगा। और यहाँ पर दे रखा अपने पास में रिफिक्सेशन में वर्तमान पद में जो एसीपी मिला हुआ है उसे MACP में होगा। देखिए साथियों, जो भी एसीपी मिला है अब वो MACP में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी अध्यापक लेवल जो 10 को 9 वर्ष पर लेवल 11 तथा 18 वर्ष पर जो एल बारह है और 27 वर्ष पर एल तेरह मिला हुआ है, उनका एल तेरह से, देखिए साथियों ये बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है, आप थोड़ा नोट कीजिएगा। अब उनका एल तेरह से उपप्राचार्य पद के ग्रेड पे यानी चौपन सौ के लेवल चौदह में समान स्टेज या समान स्टेज नहीं होने पर अगली स्टेज पर फिक्सेशन यहाँ पे होगा। किसी का मूल वेतन कम नहीं होगा। देखिए साथियों, किसी का भी मूल वेतन कम नहीं होगा, अपितु MACP में समान स्टेज नहीं होने पर अगले जो साथियों यहाँ पर दे रखा है समान स्टेप नहीं होने पर अनेक को अगले स्टेप का लाभ होगा। तो यहाँ सबके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। और देखिए इसको समझने के लिए यहाँ पर हम कुछ उदाहरण भी ले सकते हैं। वर्तमान पदोन्नति नियमों से पदोन्नति पद का MACP मिलेगा। अध्यापक ग्रेड थर्ड को बड़ी राहत दी गई है इसके अंतर्गत। संगठन द्वारा सरकार के संज्ञान में आ लिया गया है कि सत्ताईस वर्ष सेवा पर अध्यापक लेवल जो यहाँ दे रखा है, अध्यापक को एल तेरह से बढ़ाकर पदोन्नति पद का तीसरा ACP L चौदह देने पर मूल वेतन 200 या अधिकतम 500 रुपये कम हो रहा है। सरकार द्वारा सभी कार्मिकों को तीन माह में विकल्प देकर पुराने जो ACP लेने का अवसर दिया गया है। मूल वेतन कम होने वाले अध्यापक चाहे तो तीन माह में विकल्प देकर सत्ताईस वर्ष सेवा पर तीसरा ACP एल तेरह ही ले सकेंगे। तो साथ यहाँ पर विकल्प का ऑप्शन भी यहाँ पे रहेगा। तो विकल्प के ऑप्शन से जो कि कुछ वेतन में कमी होने वाली है या जो दो सौ या पाँच सौ रुपये जो कि कम मिलने वाले हैं वह उसमें संशोधन कर सकेंगे। देखिए साथियों, यहाँ पर अध्यापक जो ग्रेड पे है छत्तीस सौ है, एल दस से साथियों एल दस का है और नौ वर्ष पर उन्हें जो ग्रेड पे मिलेगा अब बयालीस सौ मिलेगा और एल ग्यारह में आएगा। अठारह वर्ष पर जो ग्रेड पे है वो अड़तालीस सौ है, एल बारह है और सत्ताईस वर्ष पर उनको जो चौवन सौ ग्रेड पे के अंदर एल तेरह मिल रहा है। अब ये साथियों अब क्या होगा, अब सत्ताईस वर्ष पर उपाचार्य है साथियों दे रखा है, सत्ताईस वर्ष पर अब उपाचार्य पद का जो ग्रेड पे है चौपन सौ यानी एल चौदह उसको मिलने लग जाएगा। तो यहाँ पर सभी इंपॉर्टेंट रहेगा कि सत्ताईस वर्ष पर जो कि पहले एल तेरह आ रहे थे, अब उसको एल चौदह के अंदर जो ग्रेड पे होगी और जो उसमें जो पेमेंट इसके अंदर उनकी जो बेसिक होगी वो उनको मिलने लग जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस रहने वाला है। एम ए सी पी पदोन्नति पद की पात्रता रखने वाले को ही मिलेगी, यानी जिसे पदोन्नति की पात्र पदोन्नति का बेनिफिट मिलने वाला है केवल उन्हीं को ही मिलेगी, यानी कि जिनकी पात्रता पदोन्नति के योग्य है उन्हीं को एम एस सी का जो एम एस सी पी का जो लाभ है वह मिलने वाला है। पदोन्नति की पात्रता नहीं रखने वालों या सेवानियम में पदोन्नति पद पर नहीं होने को पूर्व की भांति पेमेंट से कम अनुसार अगले अगले कम का जो ए सी पी ही मिलेगा, यानी उन्हें एम एस सी पी का लाभ नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर कुछ हम जो उदाहरण भी देख सकेंगे। एम एस सी पी में फिक्सेशन पदोन्नति के समान वर्तमान में एक इंक्रीमेंट व नए पे जो पे मैट्रिक्स है उसमें अगले स्टेज पर यहाँ पे होगा। हम एक एक उदाहरण लेते हैं, देखिएगा। प्रयोगशाला सहायक है, उनको ग्रेड पे हमारे पास में अट्ठाईस सौ है, एल जो आठ के अंदर है, नौ वर्ष के ऊपर। देखिए अब आप थोड़ा सा नोट करिएगा, नौ वर्ष पर जो ए सी पी लग रही है वह छत्तीस सौ की लग रही है और जो पे मैट्रिक्स आपके पास में आ रहा है अपने पास में यहाँ पर जो कि एल दस आ रहा है, इसी के अंदर आप देखेंगे ये जो सेवा अवधि अठारह वर्ष के ऊपर ए सी पी नंबर सेकेंड है और आपके पास में वर्तमान में बयालीस सौ का है और एल जो ग्यारह के अंदर वह आ रखा है और यहाँ पर सत्ताईस वर्ष के ऊपर तीसरी ए सी पी है अड़तालीस सौ का है और एल बारह के अंदर आ रहा है। अब प्रमोशन के बाद में प्रमोशन पोस्ट अगर है तो देखिए साथियों, अगर प्रमोशन पोस्ट है तो वरिष्ठ अध्यापक के ऊपर ये जाएगा और नौ वर्षीय देखिए साथियों यहाँ पर नौ वर्षीय जो यहाँ पर बीएड होने पर एम एस सी पी लगेगी और बयालीस सौ की ग्रेड पे में वो एल ग्यारह में जाएगा, तो ये डिफरेंस इसकी यहाँ पे हो जाएगा। व्याख्याता में पीजी है तो आपके पास यहाँ पर अड़तालीस सौ और एल बारह के अंदर यहाँ पे आ जाएंगे। इसी प्रकार से उपाचार्य के लिए यहाँ दे रखा है सत्ताईस वर्ष सेवा के ऊपर पीजी योग्यता है तो थर्ड ए सी पी लगने पर चौपन सौ की ग्रेड से वह एल नंबर चौदह के अंदर यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे सभी के लिए बेनिफिट रहने वाला है। अब अब जो सबसे महत्वपूर्ण जो भाग आता है अध्यापक लेवल यहाँ पे जो थर्ड का आता है, तो इसको देख लेते हैं। अध्यापक लेवल थर्ड के अंदर जो इम्पोर्टेंट रहने वाली है, अभी ग्रेड पे यहाँ पर हमको छत्तीस सौ का ग्रेड पे है और एल हम लोग दस में मान सकते हैं एक अध्यापक को। तो प्रथम ए सी पी जो कि नौ साल बाद लगेगी तो बयालीस सौ का ग्रेड पे हो जाएगा और एल ग्यारह में जाएगा। परंतु यहाँ पर वरिष्ठ अध्यापक प्रमोशन की पोस्ट अगर वरिष्ठ अध्यापक की है तो नौ वर्षीय ए सी पी में बी एड की योग्यता होने के पर जो एम ए सी पी प्रथम लगेगी बयालीस सौ की ग्रेड में लगेगी और एल ग्यारह में जाएगा। यानी इस स्थिति में यहाँ पर कोई भी जो फ़ायदा है ये नज़र नहीं आ रहा है। अब दूसरी में देखते हैं, दूसरी में देखेंगे तो हमारे पास में अठारह जो वर्षीय अठारह वर्ष के होने पर वर्तमान जो है अड़तालीस सौ का एल ट्वेल्व में ये जाएगा। इसी प्रकार से अगर प्रमोशन की पोस्ट है तो यहाँ पर जो व्याख्याता के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर दे रखा है आपके पास में यहाँ अड़तालीस सौ का ग्रेड पे मिलेगा और एल बारह में है तो यहाँ पर भी इनको कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है। इसी के साथ ही सत्ताईस वर्ष पर हम देखते हैं तो यहाँ आपको फ़ायदा देखने को मिल सकता है। देखिए चौपन सौ की ग्रेड पे आपके यहाँ पर जो ए सी पी थर्ड है वो चौपन सौ की ग्रेड पे है और एल तेरह में जा रहा था। अब यहाँ पे उपाचार्य जो पद है उसके ऊपर जाएंगे क्योंकि सेवावधि सत्ताईस वर्ष की है और योग्यता में पीजी है तो थर्ड ए सी पी लगेगी तो चौपन सौ की ग्रेड पे होगी और यहाँ पर जो एल चौदह में जाएगा तो यहाँ इस स्थिति में तो फ़ायदा यहाँ पर साफ क्लियर नज़र आ रहा है कि यहाँ पे बेनिफिट, यहाँ पे बेनिफिट मिलने वाला है। तो आप थोड़ा इसको ध्यान से नोट कर लें। इसी प्रकार से वरिष्ठ अध्यापक का हम लोग देख लेते हैं। देखिए वरिष्ठ अध्यापक के अंदर यहाँ पर भी क्लियर कर रखा है कि जो किस प्रकार से यहाँ पे उम्र के हिसाब से साथियों जो ए सी पी लगने वाली है उसके हिसाब से यहाँ पे काम होगा। तो एम ए सी पी के अंदर नौ वर्ष के अंदर आपको अड़तालीस सौ ग्रेड पे है और एल बारह दिखाई दे रहा है। इसी में भी व्याख्याता पद की पोस्ट है और नौ वर्षीय ए सी पी के ऊपर आपको अड़तालीस सौ के ग्रेड पे और एल बारह के अंदर यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पर कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है। डिफरेंस आपको सेकंड और थर्ड में मिलने लग जाएगा। देखिए सेकंड जो ए सी पी लगेगी वो अठारह वर्ष के बाद में लगेगी, चौपन सौ के ग्रेड पे है, एल तेरह यहाँ पे दे रखा है। मगर इसके अंदर भी आपको अगर आपको प्रमोट होने के लिए, प्रमोशन के लिए योग्यता रखते हैं तो आपको सीधी पीजी यहाँ पे कर रखी है तो चौपन सौ की ग्रेड पे और एल चौदह यहाँ पे मिल जाएगा। तो एल चौदह मिलने से आपके वेतन में डिफरेंस यहाँ पे आ जाएगा, बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलेगा। इसी प्रकार से छः हज़ार और एल पंद्रह दे रखा है तो यहाँ पर छियासठ सौ आ जाएगा और एल नंबर सोलह आ जाएगा। तो दोनों ही स्थितियों में यहाँ पे बेनिफिट थोड़ा सा ज़्यादा मिलने वाला है। इसी प्रकार से व्याख्याता की आप देखेंगे तो व्याख्याता में आपके पास में ग्रेड पे अड़तालीस सौ आ रहा है और आप एल बारह के अंदर आ रहे हैं। देखिए अब आपके पास में यहाँ से ही दस, बीस और तीस की जो अंतराल है उसमें ए सी पी मिलना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर अब हमारे पास में पहले की स्थिति ये दे रखी है, चौपन सौ की एल तेरह में है। अब नौ वर्ष के बाद ही उपाचार्य के पास पद पे आ जाएंगे और चौपन सौ की एल नंबर चौदह में है। तो पहले स्थिति से यहाँ पर इनके फ़ायदा यहाँ पर नज़र आ रखा है। पहले बीस वर्ष के बाद में मिलती थी, अब चौपन सौ की एल चौदह में, अब सीधे छियासठ सौ और एल सोलह में आ जाएंगे। और यहाँ पर दे रखा है आपके पास में छः हज़ार और तीन यानी कि तीस वर्ष के बाद में एल पंद्रह में थे, अब सत्ताईस वर्ष के बाद ही जो अड़तालीस सौ छः हज़ार आठ सौ में आ जाएगी और एल नंबर सत्रह में आपको यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पर जो पैसे का डिफरेंस है, यानी व्याख्याताओं को भी यहाँ पे जो इंक्रीमेंट है, यानी जो इनकम है उसके अंदर यहाँ पे फ़ायदा मिलने वाला है। उपाचार्य एच एम के पद के ऊपर चौपन सौ के एल चौदह में है। तो हमारे पास स्थिति यहाँ भी क्लियर रहेगी कि किस में हम यहाँ पे जाएंगे। तो पहले ए सी पी दस साल बाद लग रही थी छः हज़ार के ऊपर जो एल पंद्रह के अंदर है। अब यहाँ पर जो ए सी पी में चेंजेस हो गए हैं, देखिए नौ अठारह सत्ताईस लागू हो चुका है, इसलिए यहाँ पर छियासठ सौ की और एल सोलह में आ जाएंगे। और दूसरी बीस साल बाद लग रही थी छियासठ सौ और एल सोलह में, तो यहाँ पर अड़सठ सौ है और एल सत्रह में जाएंगे। तीसरी जो ए सी पी तीस वर्ष बाद है छः हज़ार आठ सौ में और एल सत्रह में है, तो यहाँ बहत्तर सौ और एल अठारह में है। तो यानी पैसे का डिफरेंस का फ़ायदा यहाँ पर जितने जितने पद ऊपर जाएंगे आपको फ़ायदा यहाँ पे साफ नज़र आने लग गया है। वो जो प्राचार्य है, प्राचार्य पे भी ये देखिएगा छियासठ सौ की ग्रेड पे है और एल नंबर सोलह के अंदर है। तो यहाँ पर दस, बीस और तीस साल के लिए आपके पास कुछ इस प्रकार से रहेगा। छः हज़ार आठ सौ के अंदर एल सत्रह पर है, तो यहाँ पर भी सेम आपके पास रहने वाला है। बहत्तर सौ और एल अठारह के अंदर है, तो यहाँ पर भी बहत्तर सौ और एल अठारह में आ जाएंगे। तो यहाँ पर छिहत्तर सौ और एल नंबर उन्नीस है, छिहत्तर और एल नंबर उन्नीस है, यानी प्राचार्य के पद पर आप देखेंगे तो यहाँ पर साल का ही डिफरेंस आपको यहाँ पे मेंशन में नज़र आ रखा है। देखिए जहाँ दस, बीस और तीस वर्ष के बाद ऐसी मिल रही थी, वो नौ अठारह सत्ताईस के बाद आपको मिलने लग जाएगी। तो यहाँ थोड़ा सा फ़ायदा नज़र आ रखा है। डी ओ रैंक के लिए अड़सठ सौ की है और एल सत्रह के अंदर यहाँ पे दे रखी है। दस, बीस और तीस साल के हिसाब से ही यहाँ पे दे रखी है। और यहाँ पे बहत्तर सौ और एल अठारह के अंदर ये है, यहाँ पर बहत्तर सौ और एल अठारह के अंदर आपको मिल जाएगी। छिहत्तर सौ और एल उन्नीस है, छिहत्तर सौ और एल उन्नीस है, बयालीस सौ और एल बीस है, बयालीस और एल बीस है। डिफरेंस इतना ही है कि वो पहले दस और बीस तीस और साल बाद लग रही थी या नौ अठारह सत्ताईस के अंदर ही लग जाएगी। तो यहाँ आपके पास में बहुत सारा फ़ायदा ही आपको देखने को मिल रहा है। तो साथ ही ये भी बहुत महत्वपूर्ण जो इन्होंने टेबल बनाई है, तो टेबल वास्तव में उपयोगी है। और आप चाहे तो इस टेबल का यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जिससे कि आपको ये पता पड़ता रहेगा कि आप की जो ए सी पी लगने के बाद आपका जो ग्रेड पे क्या होगा। और इस यहाँ पर काफ़ी चीज़ें आपको समझ में आ चुकी है कि किस प्रकार से हमें ये काम करना है और किस प्रकार से आपको पैसे का बेनिफिट यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये एक नॉर्मल सा उदाहरण है जो कि मैंने आपको बता दिया है। इसकी सहायता से आप आसानी से ये देख सकेंगे कि कौन से लेवल के अंदर आप जाएंगे और नौ, अठारह और सत्ताईस के बाद आपको जो ए सी पी का लाभ मिलेगा उसमें आपकी ग्रेड पे क्या रहेगी और इसी के साथ ही यानी कि आपकी जो पेमेट्रिक्स है वो क्या जाने वाली है। तो पेमेट्रिक्स में जैसे आप बदलाव देखने को मिलेंगे, अगर आगे की पेमेट्रिक्स मिल रही है और ग्रेड पे भी थोड़ा सा चेंजेस हो रहे हैं, तो आपकी सैलरी में थोड़ा सा हाइक आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप सभी के लिए बेनिफिट का यहाँ पे काम करेगा। तो इस प्रकार से मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है कि किस प्रकार MACP के अंदर फ़ायदे मिल रहे हैं।